हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA history MHI-06 का एक नया प्लेलिस्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं, नया वीडियो का सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। इस वीडियो के अंदर में दोस्तों हम MA history MHI-06 का पूरा बुक है उसके कॉन्टेक्स्ट को पढ़ेंगे। टोटल पाँच से छः यूनिट हैं इस पूरे बुक के अंदर में और हर एक यूनिट के अंदर में चार से पाँच चैप्टर रहते हैं। हम एक एक यूनिट को पढ़ेंगे छोटी वीडियो की मदद से, शॉर्ट वीडियो की मदद से, चार से पाँच मिनट की वीडियो होगी और उस वीडियो के अंदर में हम पढ़ेंगे कि कौन-कौन से लेसन्स हैं एक यूनिट के अंदर में, किस तरह के क्वेश्चंस उस पर्टिकुलर लेसन के अंदर में बनते हैं, क्या टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या रहेंगे, क्वेश्चंस पूछे जाने का पैटर्न क्या है, उसका आंसर क्या है, उसका रफली थोड़ा सा आपको मैं आइडिया देता हुआ चला जाऊंगा, जिससे अगर आप कभी अपने syllabus का रफली स्टडी करोगे, जब क्रैश कोर्स की तरफ पे स्टडी करोगे, तो आपको इन वीडियो से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा कि इस यूनिट के अंदर में, पर्टिकुलर यूनिट के अंदर में ये क्वेश्चन है, ये टॉपिक्स हैं, आप इजिली उसको कवर कर सकते हो। तो वीडियो बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, तो हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले थोड़ा सा बुक का इंट्रोडक्शन ले लेते हैं। जो आपका MA history MHI-06 का जो बुक है उसका नाम है भारत में सामाजिक संरचनाओं का युगों से होता हुआ विकास। अब देखो इसके अंदर में क्या कहता है कि युगों से मतलब अलग-अलग टाइम पीरियड के अनुसार धीरे-धीरे जो परिवर्तन हुआ समाज के अंदर में, जो विकास हुआ, परिवर्तन हुआ, उसके बारे में बात करता है। पहले के टाइम पीरियड में हमारा खान पान कुछ और था, आज के टाइम पीरियड में हमारा खान पान कुछ और है। तो क्या हुआ, धीरे धीरे क्या परिवर्तन हुआ, अलग अलग चेंजेस आए समाज के अंदर में, धीरे धीरे समाज के खान पान में बदलाव आया, पहनावे में बदलाव आया, रहन सहन में बदलाव आया। तो किस तरह से परिवर्तन हुआ उसके बारे में इस बुक के अंदर में बात करता है। पूरे चैप्टर्स इसी के ऊपर बेस्ड हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं एक एक यूनिट का। आज के इस वीडियो के अंदर में हम पहला यूनिट के बारे में बात करने वाले हैं, यूनिट फर्स्ट के बारे में, ठीक है। और धीरे धीरे करके सारे यूनिट्स को हम कवर करेंगे एक एक छोटी छोटी वीडियोस के अंदर में। पहला यूनिट जिसका नाम है प्रस्तावना, ठीक है, यूनिट फर्स्ट, जिसके अंदर में हम बात करते हैं कि पहला जो चैप्टर हमारा, तीन चैप्टर टोटल आते हैं, तीन चैप्टर में से पहला चैप्टर जो हमारा आएगा प्राचीन समाज में पुनर्निर्माण और स्रोतों का विशेष संदर्भ। देखो जब भी हम किसी चीज की स्टडी करते हैं तो सबसे मेन चीज होता है स्रोत, ठीक है। कैसे जानकारी का स्रोत क्या था। मौर्य साम्राज्य के बारे में पढ़ते हैं तो भी हम स्रोत के बारे में स्टडी करते हैं, हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़ते हैं तो भी हम स्रोत के बारे में स्टडी करते हैं, ठीक है। वहीं पर अगर आप आज़ादी के जो आंदोलन हुए उसके बारे में पढ़ते हैं तो वहां पर भी हम स्रोतों का संदर्भ देते हैं कि क्या स्रोत थे, तुम्हारा जानकारी का स्रोत क्या है, रेफरेंस क्या है, ठीक है, रिसोर्स क्या है आपके, उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। देखो फॉर एग्जांपल स्रोत क्या होते हैं, हड़प्पा सभ्यता के बारे में अगर हम स्टडी कर रहे हैं तो दो तरह के स्रोत हमेशा हम स्टडी करते हैं। कौन कौन से स्रोत होते हैं? तो पहला स्रोत होता है पुरातात्विक स्रोत, ठीक है, पुरातात्विक स्रोत। पुरातात्विक स्रोत के अंदर में क्या आते हैं कि कोई भी इमारत हुआ, कोई भी मृतभांड हुआ, ठीक है, कोई भी साक्ष्य जिसमें इमारत, मृतभांड, शवदाह, ठीक है, पत्थर वत्थर जो भी चीज़ है ना, ये सारे पुरातात्विक स्रोत के अंदर में आते हैं, ठीक है। दूसरा जो स्रोत होता है जो बहुत ज़्यादा वैल्यूबल होता है, साहित्यिक स्रोत माना जाता है। साहित्यिक स्रोत क्या होता है, कोई भी लिखा हुआ चीज़, ठीक है, कोई भी ग्रंथ, कोई भी यात्रा वृत्तांत, कोई भी बिल बुक हो गया, कुछ भी किसी भी तरह से चीज़ें हैं ना, तो वो साहित्यिक स्रोत के अंदर में आता है, ठीक है। दो तरह के स्रोत होते हैं। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन पहले चैप्टर के अंदर में बनता है कि भारतीय इतिहास के अध्ययन के लिए, अगर मान लो कोई पर्सन स्टडी कर रहा है तो भारतीय इतिहास का स्टडी करने के लिए, अध्ययन के लिए कौन कौन से स्रोत होते हैं, विभिन्न स्रोतों की चर्चा कीजिए, इसके बारे में बात करता है। अगर नॉर्मली आप भारतीय इतिहास को स्टडी करते हो तो भारतीय इतिहास है क्या, तो वहाँ पे पुरातात्विक स्रोत के अंदर में हम दिखाते हैं हड़प्पा सभ्यता को पूरा यहाँ पे आ जाता है, ठीक है, अलग अलग साक्ष्य मिले वो दिखाते हैं। नॉर्मली यहाँ पे हम वेद पुराणों का चर्चा करते हैं कि वेद बहुत सारे मिले हमारे यहाँ पे, ठीक है, उपनिषद हमारे यहाँ पे अठारह उपनिषद थे तो उनकी चर्चा करते हैं, रामायण महाभारत ये हो गए, ग्रंथ कई सारे जैसे मनु हो गया, यज्ञवल्लभ हो गया। यज्ञवल्लभ कौन सी ग्रंथ थी, तो जिसके अंदर में यज्ञ करने की विधि के बारे में बताया गया था, सभी तरह की यज्ञों की जानकारी थी। तो उस तरह की जो चीज़ें हैं वो भारतीय इतिहास के जानकारी देती है कि ये चीज़ें रही थी। कई सारे इतिहास का हम रेफरेंस देते हैं इतिहासकारों का जिन्होंने बुक्स लिखी, तो उनके बुक्स के थ्रू भी हमें जानकारी मिलती है कि ये चीज़ें इस तरह से थी। तो हम यहाँ पे इस इस चैप्टर के अंदर, पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर में एक क्वेश्चन बनता है, क्वेश्चन का हो, क्वेश्चन क्या बन जाता है, भारतीय इतिहास के अध्ययन में विभिन्न स्रोतों की चर्चा कीजिए। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन रहेगा, यही पूरा इसी के ऊपर में पूरा चैप्टर बेस्ड है, तो आप इसको करोगे नंबर अच्छे मिलते हैं अगर आगे एग्जाम में। तो दूसरे चैप्टर की अगर मैं बात करूं तो दूसरे चैप्टर के अंदर में हम पढ़ रहे हैं कि शिकारी शिकार संग्रहण, प्रारंभिक कृषि समाज और पशुचारण, ठीक है। तो यहाँ पे नॉर्मली है क्या, तो इसके अंदर में टोटल तीन क्वेश्चन बनकर आते हैं। पहला क्वेश्चन आता है पूरा पाषाण युग की विशेषता बताइए। देखिए यहाँ पे जो पूरा टाइम पीरियड है, अलग अलग टाइम पीरियड इतिहास को अध्ययन करने के लिए, तो आ जाता है पाषाण काल, ठीक है। पाषाण काल के अंदर में पाषाण काल को टोटल तीन भागों में बांटा गया, ठीक है। पाषाण काल को तीन भागों में बांटा गया, तो पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और आधुनिक काल, इस तरह से करके तीन भागों में बांट दिया गया, ठीक है। और पूरा पाषाण काल को, ये जो पूरा पाषाण काल था इसको तीन भागों में बांटा गया, ठीक है। पूरा पाषाण काल, ठीक है, पूरा पाषाण काल, फिर पूरा पाषाण मध्य और उत्तर पूरा पाषाण काल ऐसे करके तीन भागों में बांटा गया। इसे निचला, ऊपरी और मध्य भी करके बोला जाता है, ठीक है। तो अलग अलग बुकों के अंदर में अलग अलग नामों से यहाँ पे बताया जाता है, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखकर आपको थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा जिससे आपको चीज़ें क्लियर हों। तो यहाँ पे सेकंड चैप्टर के अंदर हम पढ़ेंगे, पहला क्वेश्चन पूरा पाषाण युग की विशेषता बताइए, पूरा पाषाण युग की विशेषता क्या है वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा। दूसरा आ जाएगा सी, जो सामाजिक संरचना है, ठीक है, जो मतलब इस पूरे टाइम पीरियड की जो सोसाइटी की सामाजिक संरचना है वो किस प्रकार की सामाजिक संरचना थी। तो सामाजिक संरचना क्या थी, स्टार्टिंग में लोग क्या कर रहे थे, खाना बदोश की जिंदगी जी रहे थे। शिकारी संग्रहण, सबसे पहले खाना बदोश तो बने नहीं थे, सबसे पहले क्या थे वो शिकारी थे, ठीक है, शिकारी थे। शिकारी में क्या होता था, वो छोटे जानवरों का शिकार करते थे, गाय भैंस वो सब जानवरों का नहीं करते थे, बड़े जानवरों का नहीं करते थे, छोटे जानवरों का शिकार करते थे। रीजन क्या होता था, छोटे जानवर ईजी हम उनको पकड़ सकते थे, ईजी उनका शिकार कर सकते थे, ज़्यादा नुकसान नहीं होता था उनसे, तो छोटे जानवरों का शिकार करते थे। धीरे धीरे उन्होंने शिकारी से साथ साथ उन्होंने संग्रहण करने पर जोर दिया, ठीक है। पहले तो मांस मच्छी खा रहे हैं, फिर संग्रहण में क्या हुआ कि कंद मूल के फल इकट्ठा करते थे, संग्रहण करने लगे। फिर धीरे धीरे उन्होंने कुछ जानवरों को पालतू बनाने की कोशिश करी और जैसे बकरी, कुत्ता, इन सबको लेकर एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने लगे, तो वो क्या कहलाया, वो खाना बदोश कहलाया। जब वो अकेले घूम रहे थे तो खाना बदोश कहलाया, ठीक है। जब वो जानवरों को साथ में लेकर घूमने लगे तो पशुपालक खाना बदोश कहलाए। वो क्या करते थे, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते थे। तो ये क्या इनकी सामाजिक संरचना है, किस तरह से समाज की संरचना बदली उसके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है। फिर आगे जाके वो उसी तरह से खाना बदोश पशुपालक की जिंदगी से वो आगे बढ़ते हैं, फिर वो कृषक की ओर पर आ जाते हैं। जब कृषि करने लगते हैं एक जगह रुक कर, तो कृषक की जिंदगी वहां पर स्टार्ट हो जाती है उनकी, ठीक है। यहाँ पे जो तीसरा क्वेश्चन इसके अंदर बन जाता है नवपाषाण युगीन सभ्यता के बारे में, इसी टॉपिक के अंदर में बनता है कि नवपाषाण युगीन सभ्यता क्या है। इसका तीसरा टॉपिक ये जाता है नवपाषाण युगीन सभ्यता। नवपाषाण युगीन सभ्यता के अंदर में बात करोगे तो इसके अंदर में टॉपिक क्या क्या आप कवर करोगे कि नवपाषाण युगीन के अंदर में किस तरह से बदलाव आया खान पान उत्पादन के अंदर में। पहले के टाइम पे क्या था, संग्रहण कर रहा है, शिकार कर रहा है वो खा रहा है, मछली पालन कर रहा है वो खा रहा है, मतलब मछली पालन तो नहीं, मतलब मछली पकड़ कर खा रहा है। पर धीरे धीरे समय के साथ क्या होता है, उसके अंदर में चेंजेस आता है। चेंजेस किस तरह से आता है, तो वो खाद्य का उत्पादन करने लगे, ठीक है, कृषि करने लगे तो खाद्य उत्पादन किया जाने लगा, जिसका साक्ष्य मिलता है, जैसे जो बाजरा, इन सब चीज़ों के कई जगह साक्ष्य मिलते हैं कि यहाँ पे ये चीज़ें थी, उसके हिसाब से वो खेती होती थी, ठीक है। निवास स्थल, पहले वो एक जगह पे रुकते नहीं थे, ठीक है, पेड़ पौधों पे ऐसे ही रुक रहे या फिर चलते रहते थे। अब वो धीरे धीरे अपना घर बनाने ने निवास स्थल बनाने लगे, ठीक है, खेती बाड़ी करने लगे, जीवन व्यापन के तरीके में परिवर्तन आया। तो उन चीज़ों को भी यहाँ पे हम नवपाषाण युगीन सभ्यता के अंदर में बताएंगे कि ये चीज़ें इसके अंदर में रही, ठीक है। तो यहाँ पे ये टॉपिक क्लियर हो जाएगा, ठीक है, समझ में आता है। तीसरा चैप्टर जो इस यूनिट का हैगा, तीसरा चैप्टर के अंदर हम बात करते हैं हड़प्पा की सब सभ्यता और ताम्रपाषाण संस्कृतियों की। अब देखो यहाँ पे हड़प्पा संस्कृति है क्या, ठीक है, और साथ साथ में ताम्रपाषाण संस्कृति जहां पे कॉपर का यूज हुआ, कॉपर एज जिसे हम बोलते हैं, जहां पे कॉपर का यूज सबसे पहले स्टार्ट होता है, कॉपर यूज किया जाता है। हड़प्पा की सामाजिक संरचना, सब हड़प्पा के अब समाज, इसके अंदर में जो टॉपिक्स बनेंगे दो टॉपिक बनते हैं। पहला टॉपिक रहता है सामाजिक संरचना का, कि हड़प्पा की सामाजिक संरचना किस प्रकार की थी। तो अब देखो सामाजिक संरचना के अंदर में क्या हुआ, पक्की ईंटों का धीरे धीरे उपयोग किया जाने लगा। जैसे जैसे विकसित हो रहे थे वो कॉपर का उपयोग आना, पक्की ईंटों का उपयोग आना, घरों का निर्माण सही तरीके से कराया जाना, नगरीय व्यवस्था का विकास किया जाना, ठीक है। तो आपने हड़प्पा सभ्यता का नगरीय व्यवस्था आपने हजारों बार पढ़ा होगा, आप वो सारी चीजें यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो किस तरह से वहाँ पे सामाजिक संरचनाओं के अंदर में विकास आया, ठीक है। साथ साथ में यहाँ पे जनजातीय संरचनाओं के बारे में बात की जाती है कि जनजातीय संरचना किस प्रकार की थी। देखो यहाँ पे ना जो क्वेश्चन बनता है इस वाले यूनिट के अंदर में, ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पीछे मैंने अभी कुछ देर पहले ही, अभी मान लो नौ इकतीस हो रहा है, आधे घंटे पहले मैंने एक वीडियो डाली है जो ऑलमोस्ट दो घंटे की वीडियो है, और उस वीडियो के अंदर में लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर मैंने कराया है। अगर आप MA history second year का सच में स्टडी कर रहे हो और अच्छे नंबर लाना चाहते हो, MHI- 06 का पढ़ रहे हो आप तो ठीक है, तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि उस वीडियो को जरूर देखें।
ठीक है, उसमें आपको लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर से ऑलमोस्ट 90% syllabus कवर हो जाएगा। आपको खुद भी उतना टाइम देने की जरूरत नहीं पड़ेगी जितना मैंने उस वीडियो पे टाइम दिया है, ठीक है, तो वो इजीली कवर कर सकते हो। इस टॉपिक के अंदर में वापस आते हैं, जब हम इस क्वेश्चन पेपर को स्टडी कर रहा था मैं या बना रहा था वीडियो, तो मैंने ये देखा ऑलमोस्ट फाइव टू सिक्स क्वेश्चन इस वाले चैप्टर से आ रखे थे पूरे पांच साल के क्वेश्चन पेपर में। फाइव टू सिक्स क्वेश्चन थे इस चैप्टर से। क्वेश्चन किस तरह से बनते हैं, तो क्वेश्चन बनते हैं विभिन्नताओं के ऊपर में, कि डिफरेंसेस क्या है दोनों चीजों के अंदर, विभिन्नताएं क्या है, उसके ऊपर में क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। जैसे जो जनजातीय विभिन्नताएं किस प्रकार की थी हड़प्पा सभ्यता के अंदर में वो बताइए, जन संरचनाओं की विभिन्नताएं किस प्रकार से थी उसके बारे में बताइए। तो यहाँ पे ना कंपैरिजन बेसिस क्वेश्चन बनते हैं। जैसे देखो हड़प्पा सभ्यता के बारे में जब स्टडी करते हैं तो वहाँ पे नगरीकरण व्यवस्था बहुत ज़्यादा विकसित मानी जाती है हड़प्पा सभ्यता की, पर नगरीकरण व्यवस्था के अंदर में दो क्षेत्र में बटा हुआ था। एक तो था दुर्ग शहर जो दिखाया जाता है कि प्रशासनिक वर्गों का था, ठीक है, अधिकारी वर्गों का था। दूसरा दिखाया जाता है निचला शहर, जो निचला शहर किसका था, तो गरीब निम्न वर्गों का माना जाता है, ऐसा अंदाजा लगाया जाता है इतिहासकारों के थ्रू। तो दोनों के अंदर विभिन्नताएं हैं, एक आकार में बड़ा था, एक आकार में छोटा था, एक आकार में संपन्न दिखता था, एक आकार में संपन्न नहीं था, ठीक है। तो इस तरह से क्या विभिन्नताएं हैं, तो इसको बेसिस पे भी क्वेश्चन यहाँ पे बनते हैं। यहाँ पे जब जनजातीय संरचनाओं के बारे में बात करोगे तो यहाँ पे संगोत्रीय संगोत्रीय चीजों के बारे में भी आ जाता है। संगोत्रीय रिश्तेदारी किस प्रकार की थी, संगोत्रीय नातेदारी, संगोत्रीय रिश्तेदारी क्या होता है, तो जैसे किस तरह से संबंध स्थापित किए गए, ठीक है, किस तरह से संबंध बने जनजातीय व्यवस्था के अंदर में, जनजातीय संरचनाओं के अंदर में, उसके बारे में बात आता है। संगोत्रीय व्यवस्था, संगोत्रीय व्यवस्था के अंदर संगोत्रीय नातेदारी, संगोत्रीय संबंध क्या होते हैं, तो बनाने, संबंध बनाने के कई तरीके थे, जैसे उपहार देकर, ठीक है, शादी करके, विवाह करके, वैवाहिक संबंध बनाकर। तीसरा क्या, संरक्षण के थ्रू किसी को अपना हेड मान लिया, ठीक है, और चौथा ग्राहक और व्यापार के संबंध के थ्रू। तो इस तरह से कई सारे संबंध बनाए गए जो आगे उनको विकसित होने में सहायता मिलती है। मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, तो आप मुझे एज ए टीचर रिस्पेक्ट कर रहे हो, मैं आपको as a student, as a brother, as a friend respect कर रहा हूँ। मैं आपसे उम्मीद करता हूँ आप अच्छे से पढ़ोगे, ठीक है, आप मुझसे उम्मीद करते हो कि मैं आपको टाइम टू टाइम पढ़ा सकूँ, सही से पढ़ा सकूँ, अच्छे से समझा सकूँ। साथ साथ में हमारा क्या बेनिफिट है, आप चाहते हो कि आपका अच्छे नंबर आए, मैं चाहता हूँ कि मेरा चैनल ग्रो करे, ठीक है, मैं आगे बढ़ूँ, आप आगे बढ़ो, ये नॉर्मल सा मोटिव है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या इस तरह से हम संबंध बना रहे हैं। हमारा संबंध क्या बना, टीचर और स्टूडेंट का संबंध बना, एक फ्रेंड और फ्रेंड का संबंध बना, एक भाई भाई बहन का संबंध बना, एक भाई का दोस्त का संबंध बना, जो भी आप जिस हिसाब से देखते हो वहां पे संबंध बना। तो इस तरीके से यहाँ पे संगोत्रीय नातेदारी व्यवस्था हड़प्पा सभ्यता के अंदर में किस प्रकार से थी, यहाँ पे ये भी क्वेश्चन बनकर आ जाता है। आई होप सो जो आपका ये यूनिट फर्स्ट है, जो वीडियो मैंने आपको बनाया अभी, आपको समझ में आया होगा। अगर कहीं पे भी कोई डाउट हो तो बेझिझक कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं हमेशा आपके लिए अवेलेबल हूँ और आपके लिए कुछ भी करने के लिए मतलब रेडी हूँ। तो नॉर्मली आपको करना क्या है, बस मेरे लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो भी आपके दोस्त हैं, जितने भी आपके ग्रुप है ना फ्रेंड फ़ोन के अंदर में जो भी व्हाट्सएप चलाते हो, हर एक ग्रुप में हमारे चैनल का लिंक जरूर शेयर कीजिए, जिससे उनको भी हमारे बारे में जानकारी मिले, हम और भी वीडियोस बना सकें, उनकी भी हेल्प कर सकें। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.